आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ प्रोटीन और फाइबर से भरपूर बहुत ही हेल्दी और टेस्टी नाश्ता, हरी मूंग की दाल का चीला, जो खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है। इसे आप सुबह के नाश्ते के लिए या फिर बच्चों के लंच बॉक्स में भी बनाकर दे सकती हैं। बहुत ही हेल्दी और टेस्टी नाश्ता है और बनाना बहुत ही आसान है। तो चलिए शुरू करते इस रेसिपी को। हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ शीला, स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल thehomeymeals में। तो अब इस नाश्ते के लिए मैंने यहाँ पर आधा कप साबुत हरी मूंग की दाल को ऐसे छः से सात घंटे के लिए भिगो दिया था। ये दाल हमारी बहुत ही अच्छे से भीग गई है, फूल गई है, अच्छे से ये सॉफ्ट हो गई है, साइज़ में डबल हो गई है। तो फ्रेंड्स, आप चाहें तो आप इस दाल को रात भर के लिए भी भिगो सकते हैं। तो अब इस दाल को हम पीस लेंगे। मैंने यहाँ पर ये मिक्सी जार लिया है, इस दाल को हम इसमें डाल देंगे। तो अब इसी के साथ हम इसमें ऐड कर देंगे एक छोटा सा टुकड़ा अदरक का। दो हरी मिर्च ली है मैंने, इसको हम ऐसे छोटा छोटा करके डालेंगे। तो दोस्तों, यहाँ पर आप तीखा अपने टेस्ट के हिसाब से इसमें ऐड करें। आधी छोटी चम्मच जीरा डाल देंगे इसमें और आधी छोटी चम्मच हम इसमें नमक डाल देंगे। तो अब हम इसमें ऐड कर देंगे हरा धनिया, जो हमारे नाश्ते में बहुत ही बढ़िया कलर आएगा और ये जो है नाश्ते का टेस्ट भी बढ़ जाएगा। तो अब हम इसमें ऐड कर देंगे थोड़ा सा पानी और जार का ढक्कन हम बंद कर देंगे और इसको हम एकदम महीन पीस लेंगे। तो अब ये दाल हमारी बहुत ही अच्छे से पिस गई है, इसे हम निकाल लेते हैं इस बाउल में। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरह से इस दाल को हमें एकदम महीन पीस लेना है और इसमें कलर भी बहुत ही बढ़िया आया है। तो अब इस नाश्ते को क्रिस्पी बनाने के लिए हम इसमें ऐड कर देंगे चावल का आटा। तो दो चम्मच के जितना चावल का आटा हम इसमें ऐड कर देंगे। तो फ्रेंड्स, अगर आपके पास चावल का आटा ना हो तो जब आप दाल भिगोएं तभी इसमें आप दो चम्मच के जितना चावल डालकर इसी के साथ इसे भी भिगो दीजिए और इसके बाद इसे आप ग्राइंड कर लीजिए। तो अब हम इसमें ऐड कर देंगे थोड़ा सा पानी और इसे डालकर हम इसे अच्छे से एकदम बढ़िया से मिक्स कर लेंगे। तो अभी ये जो बैटर हमारा थोड़ा सा गाढ़ा लग रहा है, थोड़ा सा पानी हम इसमें और डाल देंगे और इसे डालकर हम इसे अच्छे से एकदम बढ़िया से मिक्स कर लेंगे। तो अब ये बैटर हमारा तैयार है, इसे अभी हम रख देंगे साइड में, इसे हम रेस्ट होने देंगे। तब तक हम इस नाश्ते के लिए स्टफिंग बनाकर तैयार कर लेंगे। तो अब उसके लिए मैंने यहाँ पर 50-60 ग्राम के करीब कद्दूकस किया हुआ पनीर ले लिया है, इसे हम डाल देंगे इस बाउल में। और एक छोटा सा प्याज मैंने ऐसे बारीक बारीक कट कर लिया है, इसे भी हम इसमें डाल देंगे। और दो से तीन चम्मच के जितना मैंने यहाँ पर बारीक कटा हुआ टमाटर ले लिया है, तो टमाटर के जो बीज है उसको हमने निकाल कर अलग कर दिया है। दो बारीक कटी हुई हरी मिर्च हम इसमें ऐड कर देंगे। तो तीखा यहाँ पर आप अपने स्वाद के अनुसार डालें। और चटपटा टेस्ट के लिए हम इसमें ऐड कर देंगे एक छोटी चम्मच चाट मसाला और थोड़ा सा हम इसमें नमक डाल देंगे स्वाद के अनुसार। तो अब बढ़िया से फ्लेवर और टेस्ट के लिए हम इसमें ऐड कर देंगे थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया और इन सबको डालकर बढ़िया से अच्छे से हम इसे मिक्स कर लेंगे।
तो अब ये अच्छे से मिक्स हो गया है और अब यहाँ पर यह हमारा बहुत ही टेस्टी चटपटा सा ये स्टफिंग अब बनकर तैयार है। तो इसे अभी हम रख देंगे साइड में और इधर यहाँ पर इस बैटर को रखे हुए भी हमें पाँच सात मिनट हो गया है। तो अब ये बैटर हमारा बहुत ही अच्छे से सेट हो गया है, हल्का सा फूल भी गया है। तो अभी ये जो बैटर है हमारा थोड़ा सा गाढ़ा लग रहा है, इसमें हम डाल देंगे थोड़ा सा पानी और इसे डालकर हम इसे अच्छे से एकदम बढ़िया से मिक्स कर लेंगे। और ये लीजिए दोस्तों, अब नाश्ता बनाने के लिए ये बैटर हमारा एकदम बढ़िया से तैयार है। यहाँ पर आप देख सकते हैं इसकी कंसिस्टेंसी इस तरह से इसको हमें रखना है। बहुत ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं करना है, ना ही बहुत ज़्यादा पतला रखना है, इस तरह से इसको हमें तैयार करना है। तो अब नाश्ता बनाने के लिए ये तैयार है। तो अब नाश्ता बनाने के लिए मैंने यहाँ पर गैस के ऊपर एक नॉन स्टिक तवा रख दिया है गर्म होने के लिए। तो अब हम इसके ऊपर थोड़ा सा तेल लगाकर इसको हम चिकना कर देंगे और जो इसके ऊपर ये एक्स्ट्रा तेल है इसको हम अच्छे से पोंछ देंगे। तो आप चाहे तो आप किसी कपड़े से या फिर इस तरह से टिश्यू पेपर से इसको अच्छे से पोंछ दीजिए। तो अब ये तवा हमारा यहाँ पर अच्छे से गर्म हो गया है। तो अब हम इसके ऊपर डाल देंगे पानी की छींटे और इसको हम ठंडा कर लेंगे और इसे आप किसी कपड़े से या फिर टिश्यू पेपर से इसको अच्छे से पोंछ दीजिए। तो अब आँच को हमें यहाँ पर एकदम धीमा करके रखना है और ये तैयार किया हुआ बैटर हम इसके बीच सेंटर में डाल देंगे। तो एक से डेढ़ चम्मच के जितना हम इस बैटर को इसके ऊपर डालेंगे। तो अब इस चम्मच की सहायता से इसको हम इस तरह से गोल गोल करते हुए हल्के हल्के हाथों से इसको हम फैला देंगे। तो जिस तरह से हम डोसा बनाते हैं बस उसी तरह से इसको हमें फैलाना है। तो अब गैस के फ्लेम को हमें यहाँ पर मीडियम टू हाई पर करके रखना है और मीडियम फ्लेम पर इसको हमें अच्छे से पकाना है। तो जब ये ऊपर से सूखने लग जाएगा तब हम इसके किनारों पर इस तरह से तेल डाल देंगे और इसके ऊपर भी हम तेल लगा देंगे। तो फ्रेंड्स, आप चाहें तो आप इसके ऊपर घी या फिर आप इसे बटर से भी बना सकते हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर आप देख सकते हैं ये चीला हमारा एक साइड से पक गया है। तो अब हम इसकी साइड चेंज कर देंगे, इसे हम दूसरी साइड से पका लेंगे। तो अब ये चीला हमारा दोनों साइड से अच्छे से पक गया है। तो अब हम इसके ऊपर डाल देंगे ये अपनी तैयार की हुई स्टफिंग। तो दो से तीन चम्मच भर के हम इस स्टफिंग को इसके ऊपर डाल देंगे। तो अब जिस तरीके से हम डोसा फोल्ड करते हैं बस उसी तरीके से इसको हमें फोल्ड कर लेना है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, ये देखिए ये चीला हमारा बन गया है। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी, बहुत ही ज़्यादा ये क्रिस्पी बना है। तो इसे हम रखते हैं प्लेट में और इसी तरीके से सारे चीले को हम बनाकर तैयार कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, जब भी आप दूसरा चीला बनाएं तो तवे के ऊपर पानी का छींटा डालकर इसको अच्छे से पोंछकर इसको नॉर्मल कर लीजिए और उसके बाद ये बैटर डालें आप। तो गैस के फ्लेम को हमें यहाँ पर एकदम लो पर कर देना है, तभी इसको हमें फैलाना है। तो इस चीले की जो थिकनेस है आप अपने हिसाब से थोड़ा सा पतला या मोटा कर सकते हैं और मीडियम फ्लेम पर और मीडियम टू हाई फ्लेम पर इस चीले को अच्छे से पका लीजिए। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं दोस्तों, ये चीला हमारा बढ़िया से पक गया है दोनों साइड से। तो अब हम इसके ऊपर डाल देंगे ये तैयार की हुई स्टफिंग। तो दो से तीन चम्मच के जितना इस स्टफिंग को हम इसके ऊपर डाल देंगे और सेम तरीके से इसको हम फोल्ड कर लेंगे।
और ये लीजिए दोस्तों, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी, हेल्दी और क्रिस्पी ये जो है चीला हमारा बनकर तैयार है। आप इसकी आवाज़ सुन सकते हैं, ये देखिए। तो इसे हम रख देते हैं प्लेट में और सेम तरीके से सारे चीले को हम बनाकर तैयार कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, इस हेल्दी और बहुत ही टेस्टी इस चीले की रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। इसे आप सुबह के नाश्ते में या फिर बच्चों के लंच बॉक्स में भी आप बना कर दे सकते हैं। इसे आप ग्रीन चटनी सॉस के साथ इसे आप इंजॉय कर सकते हैं। खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी और हेल्दी है और बनाना बहुत ही आसान है। तो फ्रेंड्स, अभी यहाँ पर ये हमारे मूंग की दाल का चीला बनकर तैयार है। तो चलिए हम इसे कट कर लेते हैं। और ये देखिए फ्रेंड्स, ये चीला हमारा बहुत ही बढ़िया, बहुत ज़्यादा ये टेस्टी बनकर तैयार हुआ है। तो फ्रेंड्स, अगर आज की हमारी रेसिपी आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को हमारे लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें और चैनल को हमारे सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching.